कि बिस्मिल्लाय रह्मान रहीम असलाम लेकुम बच्चे हम लोग ऑफिशली स्टार्ट करने लगें अपना लेक्चर नर्व ऑफ दी अब्डॉमिन पेल्विस के उपर मैंने बोर्ड पे वाइट बोर्ड पे या आपके लिए रेफ्रेंस चेप्टर लिखें बीडी के अनैट हम लोग दो चप्टर का रेफरेंस आपको यहां पर दे रहा हूं नंबर वान है पोस्टीर अब्डॉमिनल वॉल के अंदर नर्व मौजूद है और नंबर टू वॉल ऑफ पेल्विस के अंदर मौजूद है इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक रूल्स मै है एक होती है पहरा संपत्यटिक इविजिन और दूसरी होती है संपत्यटिक डिविजन जो पहरा संप्थिंजिन है पयरास तु तो इसी हिसाब से बचे अब्डॉमिन के अंदर मैं स्पेसिफिकली अब्डॉमिन की बात का रहा हूं क्योंकि हम बाकी रीजन्स को अब इग्नौर करेंगे परासिंपथरिक सप्लाइज जो है बचे अब्डॉमिन के अंदर दो चीजों के थूर आती है एक तो आती है वेगस नर्व के थूर और दूसरी आती है बचे पल्विक स्प्लांचनिक नर्व के थूर कुछ लोग इसको स्प्लांचनिक भी पढ़ते हैं कुछ लोग इसको स्प्लांचनिक भी पढ़ते हैं अब इन दोनों का पहले मैं आप लोगों को मतलब बता दूँ फिर आप लोगों को याद रखना है ठीक है और पूरे अब्डॉमिन और पैल्विस में सबसे ज़्यादा पैरा सिंपथेटिक नर्विस सप्लाइ इसी नर्व की है दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो आपने याद रखनी है डाट इस पैल्विक इस पैल्विक स्पैलांशनिक नर्व होती है इस पैल्विक स्विस्里šक यहूता है यह चीज़ आप लोगों याद रखनी है तो जो इस फैल्विक स्विसेंट रुलेटरश Sidsta गयर को हैंज़िंगगी दूसरा important point यहां पे note कर लें कि जो pelvic splanchnic nerves है इनका दूसरा नाम बचे क्या होता है ये भी आप लोगों को आने चाहिए इन लोगों को हम कहते हैं nervous of the perineum nervous of the perineum nervous of the perineum nervous of the perineum please इसको note कर लीजिएगा अगर मेरे spelling में खराबी हो तो माफ कीजिएगा nervous of the perineum nervous of the perineum nervous of the perineum ये नीचे जो है बचे जैसे एक्चली stomach अच्छा उसके बाद आप ये देखें मैं आपको पहले ये शो कर दूँ कि ये diaphragm में से पास कर रहा है esophagus और फिर नीचे आया है अच्छा उसके बाद बचे आप लोग ये देखें कि stomach के बाद बचे आपको जो चीज यहां पर मिलती है that is actually dudenum ठीक है dudenum के बाद आपको different coils मिलेंगी small intestine की ileum और जजनम की form में और ileum finally continue करती है into cecum cecum के बाद बचे ये ascending colon ascending colon के बाद transfers colon आएगी ठीक है transfers के बाद descending colon आएगी एक second बच्चे मैं आप लोगों का जो meeting room है ये locked कर रहा हूं किसी भी बच्चे का connection अगर दुबारा fail होता है तो वो इस classroom को join नहीं कर सकेगा और वो YouTube पे lecture सुनेगा आपका classroom lock ना करने से नुकसान मुझे हो रहा है कि मीटिंग बार बार रुक रही है तो I am locking this classroom अच्छा जी अब देखें बच्चे के ये जो मैं आपको बताया कि ये ascending colon है this one is transverse colon ठीक हो गया और बच्चे साथ ही साथ ये आपकी होगी descending colon और यहां पर नीचे जा के फिर आपका sigmoid colon होगा और साथ ही साथ rectum होगा और एनस होगा anal opening होगी ये चीज़ आपने याद रखनी है अच्छा उसके बाद बच्चे जो important इसके अंदर component है वो यह याद रखने का है कि इसके उपर दो important flexures है ascending colon और transverse colon जहां पे मिलती है इस point को हम लोग कहते है right colic fracture ठीक है right colic fracture f l x e u r e और बचे जहां पर आपकी transverse colon और descending colon आपस में मिलती है तो इसको हम लोग क्या कहते है left sided colic fracture ठीक हो गया left sided colic fracture and right sided colic fracture अब आपने यह याद रखना है कि उपर से लेके नीचे तक यह मैं blue color की land में शोग का रहा हूँ esophagus को stomach को dudinum को judenum को judenum को ileum को देखे मेरी blue land कहा कहां जा रही है cecum को ascending colon को transverse colon तक यहां तक left colic fracture तक पूरी की पूरी parasympathetic nervous supply जो है बचे that is due to vagus nerve बहुत important बात है इसको आप लोगों ने याद रखना है left colic fracture तक vagus nerve parasympathetic supply दे रही है left colic fracture से आगे यह वाला important function सोंप दिया है अला ताला ने pelvic splatchnic nerve को descending colon sigmoid colon rectum और साथ anus को भी आप रहने दिया अभी anus हम डिसकार्टनी का रहे है ठीक है यहां तक जितनी भी supply है वो pelvic splatchnic nerve की है और जो pelvis में विसरा पड़े हुए हैं वहां भी pelvic splatchnic nerve जो है वो supply करेगी तो मैंने आपको यह basic बता दिया कि कहां कहां आपने demarket करना है अब जब मैं आपसे different organs का पूछूं कि pelvis की parasympathetic supply कौन दे रहा है तो आपको बिल्कुल clearly मुझे यह कहना है कि parasympathetic supply है pelvic splatchnic nerve की होगी यह मैंने आपको दो important rules बता दिया है एक आपको vagus nerve का दूसरा आपको pelvic splatchnic nerve का अच्छा जी उसके बाद बचे दूसरी important बाद जो आपको पता होनी चाहिए कि autonomic nervous system की formation के अंदर एक बहुत important chain अपना role play कर रही है that is known as lumber sympathetic trunk ठीक है जो lumber sympathetic trunk है वो basically continuation है उपर से thoracic sympathetic trunk की ठीक हो गया जो उपर thorax में thoracic cavity में first chair में आप लोगों को पढ़ाया था जो sympathetic trunk है वह नीचे की तरफ continue कर दा है ठीक है और बचे अगर आप लोगों को याद हो diaphragm का structure तो diaphragm के posterior ली क्या होता था right cruss होती थी aotic opening होती थी left cruss होती थी और यह आपकी arcoate ligaments होती है ठीक है तो इनके behind से और इन crusses के बीच में से pass करता है sympathetic trunk अगर आप लगों को first chair की बात याद आई होगी तो अभी clear हो जाएगा अच्छा उसके बाद आप यह देखें के parasympathetic system जो था वो तो मैंने आपको बता दिया कि कौन regulate का रहा है regus nerve regulate का रही और pelvic nerve regulate का रही है और sympathetic nervous system के लिए मैंने अभी आपको जो चीज़ बताई that was lumber sympathetic trunk number sympathetic trunk जो होगा बचे इसके बिसिकली चार गैंगलिया होते हैं आप imagine कीजिए कि यह आपके number vertebra है first second third and fourth तो इनके along intervertebral disc के लेवल पे आपको चार गैंगलिया मिलेंगे ठीक है यह जो चार गैंगलिया यह आपको यह आपको यह आपको यह आपको यह आपको यह आपको यह आ होनी चाहिए यह तीन चीज़े तो autonomic nervous system में अपना role play कर रहे हैं इसके लावा एक और तरह की नारव होती हैं जिनको हम लोग कहते हैं thoracic and lumber splanchnic nerve ठीक है जो पहले मैंने आपको splanchnic nerve पढ़ाई थी बच्चे वह थी pelvic splanchnic nerve अब यह आपकी है thoracic and lumber splanchnic nerve यह आपने याद आप लोग first year के अंदर थोड़े से cavity के अंदर भी यह पढ़ के आए हैं कि जो आपके thoracic ganglia होते हैं वो splanchnic nerve बनाते हैं कौन कौन सी अगर आप लोगों को थोड़ा सा याद हो greater splanchnic nerve lesser splanchnic nerve and least splanchnic nerve if I am not wrong तो मैं आप लोगों को अगर थोड़ी सीरी capitulation दूँ जो के मैंन आपके one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve ठीक है और इसी तरह इस लेवल पे भी आपको यह 12 ganglia मिलेंगे थोड़े six sympathetic ganglia on मिलेंगे अब आप यह देखे हैं कि जो टी one से लेके टी five तक होते हैं यह अलक से अपना काम करते हैं ठीक है यह टी five का ganglia है यह टी six का है यह टी seven का है यह टी eight का है यह यह टी ten का है यह टी eleven का है और यह आपका टी twelve का है टी five से लेके टी nine तक यह वाले बच्चे आपस में मिलके एक नर्व बनाते हैं जिसको हम लोग क्या कहते थे first year में greater splanchnic nerve और टी ten और टी eleven के मिलेंगे से बनती थी lesser splanchnic nerve और यहां पर टी twelve से क्या बनती थी least splanchnic nerve या re होगा यह वाला concept तो यह वाली जो इसकी इनर्वेशन है इस प्लांकनिक nerve की यह abdomen and pelvis में भी continue कर रही है तो इसके मुतलिक बच्चे कुछ important high yield points है कुछ rules है पहले आप लोगों को वह समझा दों फिर हम लोग फ्लेक्स की तरफ जाती है greatest splanchnic nerve के मुतलिक बच्चे मैंने अभी आपको यह बताया कि यह arise करती है from T52 T9 वाले थोरे से गैंगलिया से यह बात आपको याद होनी चाहिए number two बच्चे आपको यह पता होना चाहिए कि यह दो important plexuses में contribute करती है कौन से important plexuses में सिलियक plexus and superior misenteric plexus में यह दो आपके nerve के plexuses है यह आप लोगों ने याद रखना है ठीक है अभी यह वाले plexuses में आप लोगों को दुबारा पढ़ाऊंगा डिटेल में एक एक करके number two की उपर आती है बचे lesser splanchnic nerve और मैंने अ बचे जो इसका important contribution होता है वो होता है superior misenteric plexus में यह बात आप लोगों ने याद रखनी है उसके बाद बचे next आपकी nerve आती है that is least splanchnic nerve और मैंने अभी आप लोगों को यह clear किया कि यह T12 के थोरे से ganglion से arise करती है और इसका important contribution होता है वो होता है aotico renal ganglia को ठीक है aotico renal ganglion को अगर यह चीज़े अभी आपको मुश्किल लग रही है तो बिल्कुल परिशान होने की जरूरत नहीं है अभी मैं आप लोगों को यह सारी चीज़ें इन्शाल्ला थोड़ी दिर में clear कर दोंगा अभी आप लोग सिर्फ मेरे साथ concept बनाते जाए greater splanchnic nerve जो है वो सिलियक splanchnic nerve पढ़ाई हैं यह सारी thoracic origin की थी thoracic ganglia से arise का रही थी जो बचे आपकी number splanchnic nerve होती है यह basically arise करती है L1 और L2 से और यह superior mesenteric और inferior mesenteric ganglion को supply का रही होती है मैं ganglion का love दी लूँ या plexus का word लूँ आपने परेशान नहीं होना ठीक है क्योंकि जिस nerve का जो ganglion है उसी से related उसका plexus बनता है यह अब आपने याद रखना है ठीक है अच्छा उसके बाद बचे आप लोगों को एक और आखरी एक important rule लिखवा दूँ उसके बाद हम सवाल पूछे का तो आपको पता होगा हाँ यह दर supply करता है अच्छा अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि जो different abdominals विसरा होते हैं इनका pain के nerves के through radiate करता है ठीक है यह बताने से पहले थोड़ा सा आपको मैं idea दे दूँ कि what is foregut what is midgut and what is hindgut ठीक है foregut midgut and hindgut क्या हो होता है पार्ट के second part से यहां से आपका शुरू हो जाता है यह है आपका जजनम और आइलियम ठीक है यह सारा अनकी लूप बगएरा बना के मैं आदा नीचे आपन हो रही है सीकम से बचे यह जाएगा उपर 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 जाएगा ascending kolon में transverse kolon में ठीक है बस ट्रास्वर्स क्यों शो कहिए लिए मैंने तीन गट को करने के लिए कि आपका होता है इसकह है यहर ride to therda ओभ कहते हैं मिडवbin और हाइंड गट बचे हम लोग किसको कहते हैं लेफ्ट वन थार्ड आफ ट्रांसफर्स कोलॉन से लेकर डिसंडिंग कोलॉन सिगमर्ड कोलॉन रेक्टम यह सारा आप काता है हाइंड गट के अंदर अब मैंने आपको तीनों गट की डिविजन बता दिया तो अब आपने यह स्पेसिफिक सेंसेशन है जो के स्प्लांचनिक नर्व करती है कौन कौन सी स्प्लांचनिक नर्व करती है यह आपके लिए बहुत इंपोर्टन्ट है यह आपका प्रॉफ का टिपिकल एमसी की हुए है इसलिए इसको याद कर लें ग्रेटर स्प्लांचनिक नर्व जो होती ह है इसका पेन पर सीव करती है Number Splanchnic Nerves ये बात आप लोगों ने याद रखनी है ठीक है लंबर Splanchnic Yerves अच्छा इसके इसके लावा एक बहुत important बात बता दूं जो आपके माइड में आई होगी कि मैंने Greater Splanchnic Nerve भी बता दिया responsible होती है ठीक है रेट्रो पैरिटोनियल और्गिंस बचे कौन से होते हैं और एक्जमपल किड्नीज हो गई यूरीटर्स का पर पाठ हो गया आपके गुनेड्स कुछ हो गए एयोटा हो गई यह आपका रेट्रो पैरिटोनियल है ठीक है आपको यह वाली टाम मैं बता देता ह हूं अब या आगे हम जो जो चप्टिस में चलेंगे तो भी मैं बताऊंगा कि बेसिकली ऑर्गिंस जो हैं वो दो तीन तरह के होते हैं एक होते हैं इंट्रा पैरिटोनियल जो पैरिटोनियम के अंदर हैं जैसे आपकी इंट्रेस्टेंस का मैजॉरिटी पार्ट और साथ मेरे ख्याल से आपको ये बेसिक कॉंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि कभी भी मैं आपसे पूछूं कि एक बंदे को पैप्टिक अलसर की परफॉरेशन होई है यानि कि उसके स्टमक में या डूडिनम में परफॉरेशन होई है और उसको शदीद किसम का दार्द हो रहा है तो कौन सी नर्व रिस्पॉंसिबल होगी उसके पैन के कंड़क्शन के लिए तो आप कहेंगे ग्रेटर स्प्लांटिक नर्व तो बचे ये बेसिक रूल्स हम लोगों ने स्टडी कर ली है जितने भी थे अब हम लोग एक चीज़ को डीटेल में देखेंगे और आप लोग उन्हें फोरण फोरण अभी भागना नहीं है जो मैंने आप लोगों को बचे बेसिक डिविजन बतानी थी पहरा सिंपथेटिक और सिंपथेटिक नर्व सिस्टम की वह मैं आप लोगों को अरड़ी बता चुका हूं को कौन कौन सी चीज़ किस किस से सप्लाय करती है पहली होती है वह वर्टिबरी के अलॉंग होती है और आपस में कनेक्टेड होती है यह बात तो मैंने आप लोगों को क्लियर कर दी थी उसके बाद बचे आपको यह पता होना चाहिए कि लंबर सिंपथेटिक ट्रंक होता है वह उपर की तरफ मैं डिफरेंट कलर में शो का रहा ठीक है और नीचे की तरफ बचे अगर आप लोग फरदर एउसकी तरफ आए तो वो नीचे डाउन डाउनवर्ड रन करता है और से कनेक्टेड हो जाता है ठीक है तो अब आप लोग यह देखें मैंने रेड कलर में इसके दो डीमार्केटिंग एंज शो कर दिया है उपर ठ Foresic sympathetic chain, नीचे Cacral sympathetic chain पता होना चाहिए कि सब्सक्रार्ण होती है, लुसे की दो तरह की ब्रांचें क्वास होती है, क्या हुते हैं, वो मैं अभी एक्स्प्लेइन नहीं करूं गा क्यूंगा, क्योंकि मैंने आप लोगों को कहा था कि सुबह वाला लेक्चर अटेंड करो जो यूट्यूब की उपर मैंने अपलोड किया था उसी के अंदर यह बेसिक अंफर्मेशन है तो लैटरल इसकी ब्रांचे जो होती हैं उनको बेसिकल यह हम कहते हैं फाइव लंबर नर्व हैं जो और यूर्टिक प्लेक्सफ को लोटो जोमगों करती हैं सुपीरियर 신युइन कि रॉक्ष करके यहां पे शोब्ह भी करता हूं और से लैक वाई होता है यह यह सारे कि और टीयुकर के यह रहुसरग करने चाहता हूं सबसे पहले और यह समझने के लिए हम लोगों को समझना होगा कि एयोटा कहां पे है यह बच्चे आपकी अब्डॉमिनल एयोटा है ठीक है जो के लवल पे बाइफरकेट कर रही है इंटु कॉमन आलिये कार्ट्री जो राइट साइड यह राइट साइड है आपका यह लेफ्ट साइड है बोडिका ठीक हो गया अच्छा अब पीचे आपकी inferior mesenteric artery आ जाती है तो यह तीन आर्ट्री को पहले मैं लेबल कर देता हूं सिलियक आर्ट्री हो गई सुपीरियर mesenteric artery हो गई और inferior mesenteric artery हो गई तीन आर्ट्री की बेस पे इन डिफरेंट प्लेक्सस के नाम है ठीक है अब यह देख लो कि यह क्या क्या प्लेक्स सबसे पहले बचे जो प्लेक्स必 हम लोग बाल जार्ट्री करने वाले हैं डाट इस सिल्यक प्लेक्सस को मैं ऐसे सिल्यक आर्ट्री के इतगर जैसे नर्फ की ब्रांचिफ शो कर देता हूं ठीक हो गया यह से करके यह यह इमेजन करो कि है जो मैंने purple कलr का शो कहीं ठीक हो ग गैंगलियाउन जो ता बचे यह basically एक बहुत important ganglion है जो के contribute करता है in the formation of celiac plexus चीक है और celiac यह जो आपका plexus है इसके along होता है चीक है celiac trunk के along एक इधर celiac ganglion होता है एक इधर celiac ganglion होता है आप से कभी भी कोई पूछे what is a ganglion तो आपने कहना है accumulation of nerve cell bodies is known as ganglion, ठीक है, मैंने आप लोगों को सुभावाले लेक्चर में भी ये बताया था, आप से अगला सवाल को ये पूछे कि विच वन, what is the name of the largest ganglion of your body, तो आपने कहना है, silik ganglion is the largest ganglion of our body, ठीक है, अब मैं आप लोगों को ये study करवाता हूँ कि silik ganglion के further basically two parts होते हैं, कौन-कौन से parts होते हैं याब आप लोगों से देखिएगा, एक होता है बचे इसका अपर पार्ट और एक इसका होता है छोटा सा लोवर पार्ट, जो अपर पार्ट है, इसको हम लोग ये ही कहते हैं कि अपर पार्ट of silik ganglion, और ये actually receive करता है कुछ nerve fibers from greater splunknick nerve, इसलिए मैंने आपको बताया था, कि greater splunknick nerve for gut और mid gut से pain sensation लेके जाती है, और इसके अंदर silik plexus का भी contribution है, जो इसका lower part है, silik ganglion का, इसको हम लोग कहते हैं, aotico renal ganglion, ठीक है, ये बात मैं दो बादर आप लोग के लिए repeat करूं, basically, silik ganglion का ही, जो lower part है, जो smaller part है, उसको हम लोग कहते हैं, aotico renal ganglion, और मैंने आपको अभी पीछे भी बताया था, कि aotico renal ganglion जो है, वो उसको जा रही है, lesser splunknick nerve, और lesser splunknick nerve, mid gut और retro peritonial structure से pain की sensation को लेके जाती है, ठीक है, ऐसी मैंने आप लोग को बताया था, बिलकुल, ठीक है, बलके lesser splunknick nerve है, और साथ least splunknick nerve, दोनों इसके अंदर important है, ठीक है, दोनों का contribution इसकी तरफ जा रहा है, अच्छा, अब आप लोग बचेए देखें कि जो सिल्यक प्लेक्सस था, ये क्या है, यानि कि सिल्यक प्लेक्सस को बनाने में कौन कौन से fibers contribute कर रहे हैं, सबसे पहले तो आपको ये पत किसके साथ connected है, सिल्यक गैंग्लियॉन connected है, सिल्यक प्लेक्सस के साथ, ये आप लोगों को मेरे arrows show हो रहे होंगे, ठीक है, तो ग्रेटर स्प्लांक्न, अब मैं आप लोगों को बलके एक नीट डियाग्राम बना के फिर ये बताता हूं, एगर ये सिल्यक प्लेक्सस है, यहा सिल्यक प्लेक्सस को, मैं एक की तरफ से शोग का रहा हूं, दोनों तरफ बोट की मैं ड्राउन नहीं का रहा हूं, दूसरी चीज़ आपको ये पता होना चाहिए, कि जो फाइबर सिल्यक गैंग्लियॉन के अंदर एराइस करते हैं, यानि कि पोस्ट गैंग्लियॉनिक सिल्यक गैंग्लियॉनिक फाइबर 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 सिल्यक गैंग्लियॉ रहा है पहरा से आएगी वही दुबारा पुरानी वाली बात मिड़ गट और फॉर गट दोनों की जो पहरा से आती है वेगस नर्फ से तो राइट और लफ्ट साइट की वेगस नर्फ सप्लाइए करेगी आपके सिलियक प्लेक्सस को उसके अलावा बचे आपको यह पता होना चाहिए कि कुछ sensory fiber जो है वो diaphragm से भी आके सिलियक प्लेक्सस के अंदर contribute करते हैं तो बचे अब आगर आप से कोई पूछेगा यह सिलियक प्लेक्सस कैसे बनता है तो आपने कहना ग्रेटर स्प्लांक्निक नर्व लेसर स्प्लांक्निक नर्व पोस्ट गैंग्लियॉन और प प्लेक्सस बन तो गया इसको दोनों साइडों से चार चार्व जो हैं राइट और लेफ साइड की सप्लाय कर रही हैं लेकिन यह प्लेक्सस आगे खुद किसको सप्लाय करता है ठीक है तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि सिलिक गैंग्लियॉन से जो एक प्लेक् तो डाइफ्रंट की यह जो आपको मैं arrow शो कर रहूं इंफीरियर सर्फिस है इसको बेसिकली सप्लाय करेगा आपकी फ्रेनिक प्लेक्स और फ्रेनिक प्लेक्स इसकी डरिवेशन है कहां से डिराइव हुआ है तीक है नमबर टू आपको यह पता होना चाहिए कि इससे एक और जिसको हम लोग कहते हैं hepatic plexus जो के पूरे के पूरे liver को supply करेगा यह आपको पता होना चाहिए तीसरा plexus जो इससे arise करता है that is left gastric plexus और नाम से पता चल रहा है कि stomach आपकी body में left side पर लाए करता है तो left gastric plexus stomach को supply करेगा चोथा plexus जो से arise करता है that is spleenic plexus जो के spleen को supply करेगा अगर मैं short form में बात कहूं तो यह सारे वो structures हैं जो कि आप लोग है ameliorology में भी पढ़ेंगे जो कि four gut से related है तो four gut के सारे structures को से लिए flexus supply करेगा ठीक हो गया उसके बाद आपको यह पता होना चाहिए कि testicular plexus यानि कि testicular plexus के अंदर भी यह अपनी ब्रांच देता है ठीक है उसके बाद आपको यह पता होना चाहिए कि यह देखो मैं आप लोगो दोबाराक रफ़ा शो कर दूँ कि फॉर एक्जमपल यह अब्डॉमिनल एोटा है यह इसकी कॉमन अईलिय कार्ट्री है यहां पर सुपिरियल मिजनटरिक यहां पर इंफिरियल मिजनटरिक तो सिलिय क्लेक प्लेक्सिस इसके अंदर कहा था तो के नीचे की तरफ भी ब्रांचेस देता है सुपूरियर मीजाँटेरिक काट्री की इस जो प्लेकसफ होगा सुपूरियर मीजाँटेरिक प्लेकसफ उसके अंदर भी इसकी बिर्वांचेस जाएंगी इसलिए आपने यह भी मैंशन करना है इसके हलावा बचे तीन और important plexuses यह देता है उनको मैं यहां पर अलग से separate mention करूंगा क्योंकि वो बहुत important है सबसे पहले सिलिक ganglion जो होता है वो जो सबसे important plexus बनाता है वो होता है renal plexus चीक है renal plexus जो होता है बचे इसको कहा कहा से नर्फाइबर बहा रहे हैं एक तो सिलिक ganglion से आ रहे हैं इसके अलावा आप लोग यह देखो कि जो first splanctic nerve होती है first number splanctic nerve जो होती है मैंने आप लोग को बताया था कि जो आपके structures है different retro peritonial structures उनको number splanctic nerve भी supply करती है तो किजनी क्योंके retro peritonial है तो number splanctic nerve भी इसको supply करेगी यह basic nerves का आपको पता होना चाहिए इससे जादा detail में जाने की जरूरत नहीं है और यही enough है basically यही आपके लिए important है जितना important है वो आपने cover कार लिया है ठीक है इसके अलावा अच्छा अब बचे आप लोग का सिलिक प्लेक्सस यहां पर terminate होता है खतम होता है इसके आगे जो प्लेक्सस है वो मैं आपको अगले lecture में बताऊंगा आप लोगों को new link बेज रहा हूँ जल्दी से वापस आईएगा 40 minutes का आपका lecture ओर होगा 30-40 का उसके बाद आपकी छुटी पूरे abdomen and pelvis की nerves आपकी आज cover हो जाए so be brave and come back as soon as possible